हेलो गाईज आप देख रहे हैं ट्रैवलर ब्रोज मैं हूँ जैश और आज है हम लोग कस्मेडी गेट बस टैंड में और आज जा रहे हम लोग मैकलॉड गंज हम लोग ने हिमाचल परिवाहन की बस पकड़ी है तो सफर नामा शुरू करते हैं और बढ़ते हैं हिमाचल प्रदेश की ओर अभी डिनर के लिए यहाँ पर बस रुकी हुई है आप यहाँ पे अलग-अलग हिमाचल परिवाहन की बस देख सकते हैं तो चलिए अब हमारी बस भी चलने के लिए तयार हो चुकी है बस बस्तित प्रद प्रफ़ का मैं है हेलो गाइज, गुड मॉर्निंग फ्रॉम हिमाचल प्रदेश आप अगल में देख सकते हैं कितना अच्छा सन्राइज हो रहा है बादियों में आके भाई साव अलगी फीलिंग आती है हेलो गाइज, हम लोग टाइमली धरमशाला बस्टेंड पहुँच चुके हैं और यहां का आप नजारा देखिए भाई साव यहां से हम लोग मेकलॉड गंज आएंगे मेकलॉड गंज के बगल में ही भागसू नाग वाटरफॉल है मेकलॉड गंज के मिडल से आपको लगबग एक गंटा लगेगी पैदल भागसू नाग वाटरफॉल पहुचने के लिए तो अभी हम लोग निकल चुके हैं भागसू नाग वाटरफॉल के तरफ यहां पहुचने के लिए आप पैदल भी जा सकते या फिर आप लोग ओटो बस या कैब भी ले सकते हैं जो की भागसू नाग पार्किंग तक आपको छोड़ देगी यह भागसू नाग का पार्किंग है अगर आप ऑटो बस या कैब से आते हैं तो आपको यह सारी वेहिकल्स यहीं पे ड्रॉप करनी पड़ेगी यहां से आपको पैदल ही ट्रेक स्टार्ट करना पड़ेगा यहां पे खाने पीने के लिए आपको धेल सारे धावाज और रेस्टोरेंट्स भी मिलेंगे हम लोग भागसु नाग टेंपल के ठीक सामने पहुँच चुके हैं और यहां पे टूरिस लोग के लिए एक छोटा सा री क्रियेशन पॉइंट बनाया गया है आप देख सकते हैं और यह रा भागसु नाग टेंपल तो यहां से हमारी भागसु नाग वाटरफॉल की ट्रेक स्टार्ट होती है भागसु नाग वाटरफॉल लगबग सी लेवल से 7000 फीट उपर है यह वाटरफॉल्स सिव जी को डेडिकेट किया हुआ है और यह वागसु नाग वाटरफॉल अटरफॉल यह राफ टू बागसु नाग वाटरफॉल्स जो चेब सब्सक्राइब नेसे सवमी बागे तक खाल नी रह सकती हुआ हम लोग वटरफॉल के करीब पहुच चुके हैं और आप देख सकते हैं कि रास्ता एकदम संकरा हो गया है आरे भाई साथ करीब देख सकते हैं कर दो फट जा वन रज़ यह तो फीड़ भाज़ मैं अधर अभर जबर जो जर बडर्श है जो जो अधर को जो जास तो अब हम लोग मोटल जा रहे हैं, बहुत अच्छा वाटरफॉल है, आप भी अगर में कलॉट गन जाते हैं, तो जरूर से जरूर भागसुनाग वाटरफॉल आएं, बहुत अच्छा लगेगा, आपको बहुत ही सीनिक लोकेशन है, और ट्रेकिंग करने बे भी आपको मजा जाएगा